एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे EVS class fifth chapter 3 और चैप्टर का नाम है tasting to digesting, right? Then different tastes. Jhumpa run into the kitchen and caught hold of her mother saying, Ma, I am not going to eat this bitter karela, bitter gourd. Jhumpa जो होती है वो दौड़ते हुए किचन में जाती है और वो अपने मम्मी को होल्ड करके, मतलब पकड़ के बोलती है कि मम्मी मैं ये करेला नहीं खाऊंगी क्योंकि ये काफ़ी तीखा होता है। ओके, करेले की इंग्लिश क्या होती है? Bitter gourd. Okay, give me jaggery and roti, यानी मुझे उस करेले की जगह मुझे गुड़ और एक रोटी दे दो, वो अपने मम्मी से कहती है। माँ स्माइल एंड सेड, मम्मी स्माइल करती हैं और कहती हैं you ate roti and sugar in the morning, तुम रोटी और गुड़ सुबह सुबह खाओगी। झूलन टीज जुम्पा, जो झूलन था वह जुम्पा को सताना अब शुरू करता है। Don't you get bored of only one kind of taste, यानी झूलन बोलता है क्या तुम एक ही तरह के टेस्ट से रोज़ रोज़ तुम बोर नहीं होती हो, राइट। जुम्पा रिप्लाइड क्विकली, जुम्पा तुरंत इसका रिप्लाई करता है। Do you get bored with licking imli tamarind, यानी जुम-, झूलन कहता है कि do you get bored with licking imli, क्या तुम इमली खाने से नहीं बोर होते हो। I bet your mouth is watering just by hearing the word imli, यानी मैं क्या करती हूँ, मैं शर्त लगाती हूँ कि जो तुम्हारे मुंह में पानी आ रहा होगा जस्ट इमली का नाम सुनते हुए। Sure I love sour imli, उसके बाद झूलन कहता है कि हाँ मैं इमली से काफ़ी प्यार करता हूँ, मुझे अच्छा लगता है उसको खाने में। But it's sweet and salty things too, और मैं मीठे भी चीज़ खाता हूँ और नमकदार भी चीज़ खाता हूँ, ठीक है, साल्टी भी चीज़ खाता हूँ। इवन it करेला, और करेला भी मैं खाता हूँ। सैड झूलन, झूलन कहता है लुक एट हर मदर, और वो अपने मम्मी को देखता है। The both laugh heartily, और वो दोनों जोर से हंसना अब शुरू कर देते हैं। ओके, झूलन सैड जुम-, जुम्पा, झूलन जुम्पा से कहता है लेट्स प्ले अ गेम, चलो हम लोग एक गेम खेलते हैं। You close your eyes and open your mouth, यानी तुमको क्या करना है, अपने आंखों को बंद करना है और अपने मुंह को खोलना है। I will put something to eat your mouth, और मैं तुम्हारे मुंह में कुछ रखूँगा खाने के लिए। You have to tell what is it, यानी झूलन कहता है कि चलो हम लोग एक गेम खेलते हैं, ठीक है। गेम कैसा होगा, तुम्हारे आंख पे क्या होगा, एक पट्टी बन जाएगा, ठीक है, पट्टी बन जाएगा और तुमको एक अपने मुंह को क्या करना है, खोलना है, राइट, मुंह खोलना है और मैं तुम्हारे मुंह में क्या करूँगी, कुछ भी रखूँगी, तो तुमको उसके अकॉर्डिंग क्या करना है, पहचान करना है कि आखिर में तुम क्या खा रहे हो और तुम्हारे मुंह में क्या है, right. So Jhulan took a few drops of lemon juice in a spoon and put it in a Jhumpa's mouth, यानी जो झूलन होती है उसकी बहन होती है, ठीक है, झूलन जो होती है उसकी बहन होती है, वो क्या करती है, एक स्पून यानी एक चम्मच क्या करती है, अ, लीमन के जूस यानी नींबू का जूस लेके उसके मुंह में क्या करती है, डाल देती है, right. Jhumpa replied quickly, Jhumpa क्या करती है, तुरंत जवाब देती है।
Jhulan picked up small piece of jaggery. इसके बाद क्या करती है झूलन, क्या करती है, कुछ जैगरी मतलब एक गुड़ होता है उसके मुंह में रखती है। Then her mother suggested crush it, और उसकी मम्मी क्या कहती है, पहले से कहते हैं कि इसको क्रश कर दो, नहीं तो ये पहचान जाएगी कि मैं क्या खा रही हूँ। Otherwise she will know what is it, नहीं तो वो पहचान जाएगी कि मैं क्या खाती हूँ। Jhulan crushed jaggery but Jhumpa easily guess it. क्या झूलन जो होती रहती है उस जो गुड़ होता है उसको क्या करती है, छोटे छोटे टुकड़ों में उसको तोड़ देती है। अब इसके बाद वो क्या करती है, उसके मुंह में वो मतलब रख देती है उस गुड़ को। तो इसके बावजूद भी क्या करती है वो जुम्पा जो होती है वो पहचान जाती है कि वो मैं जो खा रही हूँ वो क्या है, गुड़ है, right. They play the game with different food item. Way different food item के साथ ऐसा खेलते रहे। Jhumpa could tell the fried fish even for tasting it. और जुम्पा ने फ्राइड फिश के बारे में भी बताया जब उसको टेस्ट कराया गया। Jhulan said now close your nose and tell me what is it. इसके बाद झूलन कहती है कि अब क्या करो, तुम अपने नाक को क्या करो, क्लोज करो यानी बंद करो और बताओ कि ये क्या चीज़ है। जुम्पा वाज कंफ्यूज्ड, जुम्पा जो थी वो कंफ्यूज हो गई। It is a bit bitter, a little salty and somewhat sour. यानी जो मैं खा रहा हूँ क्या है, छोटा सा, थोड़ा सा तीखा है, थोड़ा सा साल्टी है और थोड़ा सा खट्टा भी है। Give me one more spoonful, यानी कुछ चम्मच और मुझे दो खाने के लिए, तब मैं इसको बता पाऊंगी कि ये क्या चीज़ है। Jhulan took another spoonful of a cooked karela. इसके बाद झूलन क्या करती है, वह एक दूसरी चम्मच में क्या करती है, करेला का जूस होता है, ठीक है। Uncover Jhumpa's eyes and said here here it is. Jhumpa laughed, yes give me more. इसके बाद वो पहचान नहीं पाती है, ठीक है, क्योंकि वो कई तरह के उसमें टेस्ट आते हैं। So discuss and write. Jhulan Jhulan's mouth started watering when she heard the word imli. यानी जो झूलन होती है उसके मुंह में पानी आना शुरू हो जाता है जब वो वर्ड सुनती है कि इमली के बारे में वर्ड सुनती है, ठीक है। इमली क्या होता है, खट्टा होता है, ठीक है। अगर कोई भी इसके बारे में उसको सुनता है या देखता है तो उसके मुंह में क्या हो जाती है, पानी आ जाता है, right. So when does your mouth water, जब आपके मुंह में पानी आते हैं तो list five things you like to eat and describe their taste. यानी कुछ ऐसे पांच चीज़ों के नाम आपको लिखने हैं जिससे आपको काफ़ी अच्छा लगता है और उसके टेस्ट को आप बता सकते हो। जैसे कि जैगरी हो गया, ठीक है, ये क्या होता है, मीठा होता है, शुगर भी मीठा होता है, राइट। देन आप क्या टेस्ट कर सकते हो, इमली भी टेस्ट कर सकते हो, ये किस तरह का होता है, खट्टा होता है। लीमन, लीमन भी खट्टा होता है, ठीक है। तो ढेर सारी चीज़ें आप टेस्ट करके आप एक लिस्ट बना सकते हो, क्या चीज़ें मैं खा रहा हूँ और इसके टेस्ट किस तरह हैं। And do you like only one kind of taste और डिफरेंट वन, वाई? क्या आपको एक ही तरह का टेस्ट अच्छा लगता है या कई तरह के टेस्ट को खाने में अच्छा लगता है? बेसिकली ये जाहिर सी बात है कि डिफरेंट तरह के जो टेस्ट खाने में काफ़ी मज़ा आता है, काफ़ी अच्छा लगता है। कोई भी नहीं चाहेगा कि मुझे एक ही टाइप के खाने को मिले या एक ही टेस्ट का मैं स्वाद लूँ, right. Jhulan put a few drop of lemon juice in Jhumpa's mouth. Jhulan ने जब जुम्पा के मुंह में कुछ ड्रॉप ऑफ lemon juice रखी तो do you think we can make out of a taste with the few drops? क्या आप सोचते हैं कि जो हम किस तरह से पहचान सकते हैं? अगर नींबू का कोई जूस है, ठीक है, दो से तीन ड्रॉप है, ठीक है, अगर हम उसको चखते हैं तो हम चखते ही समझ जाएंगे कि यह क्या है, lemon जूस है। If someone were to put a few seeds of a saunf anise on your tongue, would you be able to tell your tell with your eye close how? अगर कोई सौंफ आपके मुंह में रखता है, ठीक है, अगर कोई सौंफ आपके मुंह में रखता है तो क्या आप उसको रिकॉग्नाइज कर लोगे, मतलब पहचान जाओगे कि आखिर में क्या है? और आपकी क्या होनी चाहिए, आंख बंद होनी चाहिए। तो ज़्यादातर लोग क्या हो जाएंगे, इसको पहचान लेंगे आसानी से। How did the Jhumpa make out of fried fish? Can you guess the name of certain things only by their smell without seeing or tasting them? What are this taste? जो जुम्पा होती है क्या होती है, फ्राइड फिश को पहचान जाती है जब वो खाती है, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसे चीज़ों को नाम बताने हैं जो कि आप सिर्फ खाते ही या उसे स्मेल करते ही आप जान जाओगे कि हाँ ये चीज़ है। जैसे कि चिकन, ठीक है, कोई चिकन बनाता है जैसे आसपास जब उसकी जो महक आती है, ठीक है, उससे पता चल जाता है कहीं किसी के घर ज़रूर चिकन बना है, ठीक है, क्योंकि उसका जो अरोमा या खुशबू होता है कुछ अलग होता है, right. Has anyone ever told you hold your nose before taking the medicine? क्या आपको कोई किसी ने कहा है कि जब भी दवा पीने आप गए हैं तो क्या आपके लाइफ में किसी ने कहा है कि जो कि आपको सबसे पहले अपने नाक को क्या करना है, नाक को क्लोज करना है यानी बंद करना है, तब दवाई को पीना है। ऐसा लोग क्यों कहते हैं? क्योंकि जो इसकी स्मेल होती है काफ़ी कड़वाहट होती है, ठीक है। अगर आप पहले से उसको सूंघ लेंगे, ठीक है, स्मेल कर लेंगे तो आपकी इच्छा मर जाएगी, आप, आप उसको क्या कर सकते हो, नहीं खा सकते हो। So close your eyes and tell, आपको क्या करना है, आपको अपने आँख को बंद करना है और बताना है। जैसे collect a few foods items having different kind of taste, आपको कुछ ऐसे आइटम्स के कलेक्ट करने हैं जो कि डिफरेंट टाइप के टेस्ट उस फूड से आते हों। Play a game with your friends like Jhumpa and Jhulan did, यानी आपको अपने फ्रेंड के साथ क्या करना है, गेम खेलना, ठीक है। जैसे जुम्पा और जूलन एक दूसरे से क्या कर रहे थे, गेम खेल रहे थे। जो जुम्पा का आँख उन्होंने बांधा था और बांध दिया था, और जो था डिफरेंट तरह के लोग फूड उसके मुंह में रख रहे थे, तो वो पता लगा रहे थे कि मतलब ये किस तरह का फूड है। तो इसी तरह से सेम आपको क्या करना है, अपने फ्रेंड के साथ भी गेम खेलने हैं। Okay, so your friend taste the food and ask, और आपको अपने फ्रेंड से क्या करना है, टेस्ट की जो, जो फूड की टेस्ट है उसके बारे में पूछना है कि आखिर में ये क्या चीज़ है। How did it taste, what was the food items, यानी ये किस तरह लग रहा है और क्या मतलब क्या चीज़ का फूड आइटम है, ठीक है, कौन सा फूड है। On which part of the tongue could you get the most taste, in front, the back of the left to the right side of the tongues, okay. और आपको अपने दोस्त से ये भी पूछना है कि वो किस, अ, मतलब जीभ के किस पार्ट पर उसको ज़्यादा अच्छा स्वाद लग रहा है या ज़्यादा टेस्ट आ रहा है, जैसे कि फ्रंट वाले पार्ट से, पार्ट से या बैक वाले या लेफ्ट या राइट, इस तरह से आपको भी पूछना है, ठीक है।
Which taste could made on with part of the tongue, mark this part on a picture. मतलब कौन टंग के जो आगे वाले हिस्सा है, ठीक है, ये बैकवर्ड वाली है, राइट। मैं समझाता हूँ यहाँ पर, ये क्या है, this is the front, tongue के फ्रंट है, ठीक है, this is the back of क्या है, ये पीछे का पार्ट है, ठीक है, ये क्या है, लेफ्ट है, ये क्या है, राइट है, ओके। तो इस तरह से ऐसे होता है जीभ का पार्ट, इसमें डिवाइड किया है। तो आपको पूछना है अपने फ्रेंड से कि किस, किस पार्ट में, ठीक है, यानी किस पार्ट में इसको सबसे ज़्यादा टेस्ट लगा। One it of time, one at a times put some things to eat other parts of tongues, under the tongues, on the lips, on the roof of the mouth, do you get any taste there? यानी आपको अपने जीभ पे क्या करना है, कई तरह का फूड रखना है। जैसे यहाँ पर कुछ जैगरी रखते हैं, ठीक है, यहाँ पर कुछ लीमन जूस रखते हैं, इधर कुछ रख देते हैं चॉकलेट। तो आप सारे चीज़ों को एक ही साथ चबाएंगे तो आपको किस तरह का स्वाद आएगा, ठीक है, आपको काफ़ी मुश्किल होगी पहचानने में कि कौन सा चीज़ है और वह क्या चीज़ है। So here use a clean cloth to wipe to front part of your tongue so that it's dry. यानी आपको क्या करना है, अगले पार्ट वाले जो जीभ के अगले पार्ट होते हैं उसको क्या करना है, काफ़ी अच्छे से इसको ड्राई करना है for using the cloth. So इसके बाद क्या होगा, put some sugar jaggery there. आपको क्या करना है, वहाँ पर कुछ शुगर यानी चीनी या कुछ गुड़ रखने हैं, ठीक है, अपने जीभ पर। Could you taste anything, why did this happens, यानी आपको कुछ टेस्ट फील किए या नहीं किए, ठीक है, आपको किस तरह लगा। Stand in front of mirror and look closely at your tongues. आपको क्या करना है, अच्छे से अपने शीशे के साथ पास खड़े हो जाना है और आपको क्या करना है, उसमें अपने जीभ को देखना है। How does the surface look, आपको जीभ का सरफेस किस तरह दिखेगा। Can you see any tiny bumps on the surface, क्या आपको कुछ, अ, टाइनी बम्प्स इस, अ, जीभ के सरफेस पर दिख सकते हैं, आपको पता लगाना है, right. So here tell, if someone ask you to describe a taste of amla और cucumber, you might find it difficult to explain. यानी कोई आपसे पूछता है कि मुझे चलो टेस्ट बताओ, अमला का टेस्ट बताओ और ककम्बर का टेस्ट बताओ, तो आपको किस तरह उसका एक्सप्लेन करेंगे। How would you describe the taste of this tomato, onion, saunf, garlic? Think of the words that you know. यानी जो गार्लिक होता है, सौंफ होता है, ऑनियन होता है, इस तरह के जो भी टेस्ट आप किस तरह से डिस्क्राइब करेंगे, right. When Jhumpa tested some of the things, जब जुम्पा ने कुछ टेस्ट किया, सी सेड सी सी सी, वो सी सी कह के चिल्लाने लगी। सी सी हम लोग कब करते हैं, जब हमें तीखा लग जाता है, हा, हा, तो सी सी हम लोग करते हैं, ठीक है। What do you think she may have eaten, आपको क्या लगता है वो क्या खाई होगी? तो जाहिर सी बात है सी सी कौन करता है, जब किसी को तीखा लगा हुआ होता है, किसी कोई तीखा सब्जी या मिर्चा वगैरह खा लेता है तो उसको क्या करता है वो बंदा, वो सी सी की आवाज़ निकालने लगता है। Here why don't you make sound that's describe some tastes, यानी आपको कुछ ऐसे साउंड्स लिखने हैं जो कि आप खाते हैं उस तरह का साउंड आपको निकालने हैं। From your expressions and sounds ask your friend to guess what you might have eaten, और आपको अपने फ्रेंड से पूछना है कि आपने आखिर में क्या खाया है, right. So here chew it और च्यू it well, यानी अच्छे से चबाना। What is difference, यानी च्यू it चबाने में और अच्छे से चबाने में क्या डिफरेंस है। Try to together. Each of you take a piece of bread and roti और सम कुक्ड राइस। आपको क्या करना है, पीस ऑफ ब्रेड लेने हैं, रोटी लेने हैं और कुछ चावल लेने हैं। Put it in your mouth, आपको अपने मुंह में रखने हैं। Chew three to four times and swallow it, आपको तीन से चार बार क्या करना है, उसको चबाना और क्या करना है, घोंट जाना है, मतलब नीचे निगल जाना है उसको, right. Did the taste change as you chewed it, क्या जो आपने चबाया तो जो मतलब जब चबाया तो वो टेस्ट जो था वो चेंज हुआ कि नहीं हुआ, आपको ये पता लगाना है, right. So now take another piece of the some rice, और अब इसके बाद कुछ और मतलब पीस लेने हैं राइस के, right. And chew it twenty to twenty five minutes, आपको बीस से पच्चीस मिनट तक उसको चबाने हैं लगातार। तो क्या आप इसके बाद क्या होगा, was there any changes in taste after chewing so many times, जब आप ढेर टाइम तक किसी भी चीज़ को चबाते हैं, मतलब चावल को चबा रहे हैं, तो क्या उसका टेस्ट जो होगा चेंज होगा कि नहीं होगा। सो अभी सी बात है कि इसमें ज़रूर चेंजेस आएंगे, क्योंकि जब हम आ, किसी भी चीज़ को ज़्यादा देरी तक चबा चबाएंगे, ठीक है, तो वो क्या होगा, उसकी जो टेस्ट होती है उसमें चेंजेस आ जाती हैं। Discuss, has anyone at home told you to eat slowly and chew well so that the food digest properly, क्या आपके घर पर कोई बताया है कि जब हम खाना खाते हैं तो कोई कहा होगा कि धीरे धीरे हम लोग हमें खाना चाहिए और हमें जो भी भोजन है उसे अच्छे से चबाना चाहिए ताकि वो हमें डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करे और हमें गैस जैसी प्रॉब्लम ना हो। Why do you think that they this, यानी से this thing, यानी ऐसा वे क्या कहते, क्यों कहते हैं, क्योंकि वे हमारे बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अगर हम किसी भी फूड को अच्छे से चबा कर उसको खा रहे हैं तो हमारे बॉडी क्या करता है, उसको काफ़ी कम काम करना पड़ता है, ठीक है, उसको डाइजेस्ट करने में, और वो भोजन जो होता है जल्दी से या काफ़ी कम टाइम में डाइजेस्ट हो जाती है हमारे पेट में, ठीक है। Imagine you are eating something hard like a green guava आपको इमेजिन करना है कि कुछ आप हार्ड हार्ड खा रहे हैं। हार्ड मतलब गुआवा, जो हरा गुआवा होता है, ठीक है, कच्चा अमरूद होते हैं जैसे, वो काफ़ी हार्ड होता है, ठीक है। What kind of changes take place in it from the times you bite a piece and put in your mouth to when you swallow it? यानी जब आप उस अमरूद को खाते हो, कच्चे अमरूद को खाते हो, हरे वाले अमरूद को खाते हो, तो आप किस तरह से फील होता है, क्योंकि काफ़ी हार्ड होता है really. So think what does the saliva in our mouth do. और जो हमारी जीभ की लार होती है, सलीवा मीन्स लार होती है, वह क्या करता है इसके साथ, ठीक है, कैसा हो जाता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा जब आपने अमरूद खाते हैं तो जो सलीवा होती है रियली क्या होती है, वो हमारे जो मुंह में जितनी भी लार होती है वह कम हो जाती है। एक्चुअली लगता है कि हमारे मुंह में क्या सलीवा है ही नहीं जब हम लोग अमरूद खाते हैं, रियली, राइट। सो इस तरह के घटना होते हैं। Straight from the heart. Where do you think the food must be going after you put in your mouth and swallow it? क्या आप कभी सोचते हैं जब आप खाना खाते हैं तो आखिर में भोजन वह कहाँ जाता है? In the picture given here. So draw the path of the food through your body. आपको क्या करना है, उस पाथ को क्या करना है, ड्रा करने हैं जो कि आप खाते हो तो वहाँ से कहाँ जाता है, ठीक है, मुंह से कहाँ जाते हैं नीचे। Share your picture with your friends. Do all of you have a similar pictures. आपको अपने फ्रेंड्स से क्या करना है, पिक्चर को शेयर करने हैं, right. So here question and answers time है। So let's discuss the questions and answers of this lesson. How do you feel when you are very hungry? यानी जब आप काफ़ी भूखा रहते हैं तो आप किस तरह से फील करते हैं। How would you describe it? आप इसको किस तरह से एक्सप्लेन करेंगे। तो मैं बता दूं, जब मैं भूखा रहता हूं तो मुझे मतलब काफ़ी बुरा महसूस होता है, क्योंकि आ, मेरा सर दुखने लगता है, ठीक है, पेट में चूहे कूदने लगते हैं, तो ये काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अगर सही टाइम पे हमें जब भूख लगा होता है, भोजन मिल जाती है तो खाने में काफ़ी मज़ा आता है, उसका कुछ अलग ही होता है, ठीक है। For example sometimes we jokingly say I am hungry, I could eat elephant. <laughs> Okay, यानी कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी कहते हैं कि हम लोग इतने भूखे हैं, अगर हमें हाथी मिल जाए तो हम क्या कर सकते हैं, हाथी को भी खा सकते हैं, राइट। तो इस तरह से कई तरह से हमारे साथ मतलब घटना होती रहती है। सो नेक्स्ट चलते हैं, how do you come to know that, how do you come to know that you are hungry. आपको किस तरह से पता चलता है कि आप भूखे हो, कैसे पता चलता है कि आप भूखे हो? तो एक ग्रंथि होती है, ठीक है, हमारे पेट में, जो ऑटोमेटिकली क्या करता है, वह इंफॉर्मेशन दिमाग को इंफॉर्मेशन सेंड करता है, तो उससे पता चल जाता है कि हमें भूख लगी है, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, think what would you happen if you do not eat anything for two days. ठीक है, सो इसमें कह रहा है कि अगर आप दो दिन तक खाना या कुछ भी नहीं खाते हो तो क्या होगा आपके साथ। सो ये तो काफ़ी बुरा होगा, राइट, क्योंकि अगर हम दो दिन तक खाना नहीं खाएंगे तो हम चल भी नहीं सकते हैं और हम लोग, अ, मरने की कगार पर आ जाएंगे शायद, <laughs> राइट। बट समबडी ऐसे कुछ लोग हैं, ठीक है, कि वो कई दिनों तक बिना खाए हुए रह सकते हैं। अपनी अपनी क्या होती है, कैपेसिटी होती है, right. Would you be able to manage without drinking water for two days? क्या आप बिना पानी पिए हुए, पिए हुए दो दिन तक रह सकते हैं? Where do you think the water that we drink goes? यानी आपके हिसाब से जहाँ जो भी हम पानी क्या करते हैं पीते हैं वह कहाँ चली जाती है। एक्चुअली जो भी पानी हम लोग पीते हैं वह क्या होती है, फिल्टर होके यूरिन के थ्रू वह निकल जाती है, राइट। और अब ये बात है कि मतलब अगर हम दो दिन तक पानी ना पिए तो क्या हो सकती है हमारे साथ। तो दो दिन तक अगर हम पानी ना पिए या कोई भी पानी ना पिए तो बॉडी में क्या हो जाएगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगी, मतलब पानी की कमी आ जाएगी। तो जब पानी की कमी आ जाएगी तो हमारी जो, आ, जो बॉडी है, ठीक है, जितने भी बॉडी की पार्ट्स हैं, ठीक है, वो का अच्छी तरह से प्रॉपरली काम नहीं करेगी, तो हमें काफ़ी तकलीफ़ होगा, प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। इससे किसी, आ, अगर दो दिन तक पानी ना पिए तो किसी ऐसे भी, आ, इंसान है जिनकी, जिनकी जान भी जा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है। So I can understand, I can angry easily when I am hungry. यानी कभी कभार क्या होता है, जब हम लोग भूखे रहते हैं ना, तो मतलब जब, अ, मिलता नहीं है भोजन वगैरह, तो हम लोग क्या हो जाते हैं, काफ़ी, अ, गुस्से में हो जाते हैं कि मुझे खाना चाहिए, कहीं से चाहिए, ठीक है, तो ऐसे गुस्से से बिहेव करते हैं हम। When my sister is hungry she cries. <laughs> इसमें कह रहा है अगर मेरी सिस्टर क्या होती है, वो भूखी रहती है, ठीक है, तो वो क्या करती है, रोने लगती है, ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। So I cry too when I am hungry, यानी इसमें कह रहा है कि मैं भी रोने लगता हूँ जब मैं हंग्री रहता हूँ, मैं कुत्ता रहता है। So when I am hungry I feel tired, यानी ये बच्चा है जो इसमें दिख रहा है, ठीक है, यानी लड़का ये कह रहा है कि जब मैं भूखा रहता हूँ, ठीक है, तो मैं अपने आप को काफ़ी थका थका महसूस करता हूँ। तो कई ढेर तरह के होती हैं, ठीक है। तो Neetu was given a glucose drip. So आप इस इमेज में देख सकते हैं जो नीतू है बेड पर सोई हुई है, ठीक है, और यहाँ पे इसको ग्लूकोज आ रहा है, ये क्या है, नर्स है, ठीक है। तो क्या हो रहा है, Neetu was given a glucose drip. Neetu was a very sick. Neetu जो थी, नीतू जो थी वो काफ़ी क्या थी, बीमार थी। All day she was vomiting and she also had loose motion. वो पूरे दिन क्या करती थी, वो उल्टियाँ कर रही थी और उसको लूज मोशन के भी प्रॉब्लम थे। What ever she ate, जो भी वो खाती थी, शी वोमिट हर, वोमिटेड हर, वो क्या करती थी, उसको उल्टी हो जाती थी। जो भी चीज़ वो खाती थी उसको पचता नहीं था और वो उसको उल्टियाँ हो जाती थी। Her father gave her sugar and salt solution. उसके पिताजी क्या किए, शुगर यानी शुगर दिए, ठीक है, चीनी दिए और उसमें साल्ट मिक्स करके उसको पीने के लिए एक सोल्यूशन बनाया, ठीक है।
By the evening Neetu was feeling weak and dizzy, यानी शाम तक क्या हुआ, नीतू जो थी काफ़ी वीक अपने आप को महसूस करने लगी, यानी कमज़ोर महसूस करने लगी। When she got up to go to the doctor she fainted, यानी जब वो डॉक्टर से दवा कराने गई तो वो क्या हो गई, बेहोश हो गई। Her father had to carry her to doctor, और उसके पिताजी को क्या करना पड़ा, डॉक्टर, डॉक्टर के पास पहुंचाना पड़ा नीतू को। The doctor said Neetu should get admitted in the hospital. इसके बाद डॉक्टर कहता है कि नीतू को क्या करना पड़ेगा, हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ेगा। She needs be given a glucose drip, उसको क्या ज़रूरत है, नीतू को अब ग्लूकोज ड्रिप देने की आवश्यकता है, ऐसा डॉक्टर कह रहा है। हियरिंग दिस, ये सारी चीज़ें सुनकर नीतू गॉट कन्फ्यूज्ड। नीतू क्या हो जाती है, इन सारी चीज़ों को सुनकर वो काफ़ी कन्फ्यूज हो जाती है। शी न्यू, वो जानती थी that during the games period in school, यानी जब हम लोग गेम खेल रहे थे स्कूल में, the teacher sometime gave the glucose to drink, यानी हमारे जो टीचर थे वो कुछ समय क्या करते थे, हमें ग्लूकोज देने देते थे पीने के लिए। But what was glucose drip, लेकिन ग्लूकोज ड्रिप क्या है, यह क्या है, नीतू को समझ में नहीं आ रहा था। डॉक्टर आंटी एक्सप्लेन्ड, जो डॉक्टर आंटी थी वो उन्होंने क्या किया, नीतू को एक्सप्लेन किया, योर स्टमक इज़ अपसेट, यानी जो तुम्हारा स्टमक है क्या है, काफ़ी डिहाइड्रेशन हो गया, ठीक है। Your body is not keeping any food and water in it, यानी जो आपकी बॉडी है जो कि वह कुछ भी अपने पे, उस पेट में नहीं रह रहा है, ठीक है। आप जो भी आ, खा रही हो या वोमिटिंग हो जा रहा है या लूज मोशन हो रहा हो जा रहा है, ठीक है। So has become very weak, और जो तुम्हारी बॉडी है क्या हो गई है, काफ़ी वीक हो गई है। This glucose drip will give you some strength quickly, और जो ग्लूकोज हम लोग चढ़ाएंगे आपको, ठीक है, जो इस इमेज में आप देख सकते हैं, यहाँ पे इमेज में जो ग्लूकोज है, डॉक्टर कह रहे हैं कि अगर हम इसको आपको देंगे तो आपको क्या होगा, कुछ ही समय बाद आपको स्ट्रेंथ मतलब ताकत मिल जाएगी जल्द ही, इवन विदाउट ईटिंग, यानी बिना कुछ खाए हुए, इसीलिए ग्लूकोज दिया जाता है। So talk and discuss. Do you remember that in class fourth you made a solution of sugar and salt. क्या आपको पता है क्लास फोर्थ में आपने क्या बनाया था, सोल्यूशन बनाया था नमक का और शुगर का। Neetu father also made a this and gave her. Neetu के पिताजी जो थे उन्होंने भी सोल्यूशन बनाया था शुगर का और साल्ट का, जो कि नीतू को दिया था। उन्होंने सोचा कि जो इसको नीतू पीते ही वो ठीक हो जाएगी। व्हाट डू यू थिंक, आपके हिसाब से क्या लगता है, this given someone who has vomiting and loose motions, यानी ये सोल्यूशन जो है शुगर का सोल्यूशन और साल्ट का सोल्यूशन से में मिलाकर अगर हम किसी पेशेंट्स को दे रहे हैं जो कि जो वोमिटिंग कर रहा है और लूज मोशन दे हो रहा है उसका, तो क्या ठीक हो सकता है? Have you hear the word glucose और seen it written anywhere where, ठीक है, क्या आपने ग्लूकोज के बारे में कभी सुना है, राइट? अगर सुना है तो कहाँ पर सुना है, ठीक है, आपको इसके बारे में संक्षेप में लिखने हैं। कुछ क्वेश्चंस और यहाँ पर हैं।
Have you ever tested glucose? क्या आपने ग्लूकोज को कभी टेस्ट किया है? How does it taste? इसका टेस्ट किस तरह लगता है? टेल योर फ्रेंड्स, आपको अपने फ्रेंड्स से बताना है, राइट। सेकेंड है, have you ever or anyone in your family been given a glucose drip? क्या आपके फैमिली में या आपके फैमिली मेम्बर में किसी को ग्लूकोज ड्रिप दिया गया है? हाँ बिल्कुल, जब कोई बीमार होता है, ठीक है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अगर आप जाते हो तो सबसे पहले क्या करते हैं वो लोग जाते हैं, क्या करते हैं, ग्लूकोज ड्रिप को क्या करेंगे वो चढ़ाना शुरू कर देते हैं, या कि कोई भी पेशेंट्स हो ग्लूकोज ड्रिप को देना वो शुरू कर देते हैं। So Neetu teacher use to tell the girls to have a glucose while playing hockey. Neetu के टीचर हमेशा बताते थे जब लड़कियां खेलें या खेलती थी तो उनको बताते थे कि आपको हमेशा अपने साथ ग्लूकोज के बॉटल रखना चाहिए जब आप हॉकी खेलते हो। What do you think she did this? यानी ये क्यों कहते थे, ठीक है। Look at the Neetu picture and describe what is happening, how does the glucose drip being given. यानी आपको नीतू के पिक्चर देखने हैं और क्या करने हैं, आपको मतलब पता लगाना है कि आखिर में ग्लूकोज ड्रिप क्या कैसे लग रहा है, ठीक है। नीतू है पहले लेटी हुई है बेड पर, ठीक है। ये क्या है, दिस इज द नर्स, और यहाँ पर ग्लूकोज ड्रिप आया, इसके सीधे यहाँ नस में लगाया जाता है, ठीक है। इसके यहाँ पे नस में लगाया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। वो डायरेक्टली क्या किया जाता है, आपके बॉडी में उसको डाला जाता है उस ग्लूकोज को, राइट, जिससे कि आपको थोड़ी समय क्या, थोड़ी समय में बिना कुछ खाए हुए आपको क्या मिल जाए, आपको कुछ ताकत मिल जाए, जिससे कि दवा करने में काफ़ी आसानी हो जाए, राइट। सो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है please like and subscribe my channel.